मैजिकल डायमंड कार। Ganeshpur नाम के गांव में सुधाकर नाम का एक धनिक रहता था। सुधाकर के पास चार कारें थी। वो उन कारों को किराए से देता था। कभी कभी तो खराब हुई कारें भी किराए से देता था, लेकिन उसका पूरा पैसा लेता था। एक बार सुधाकर ने अपनी खराब कार मोहन को किराए से दे दी, लेकिन एक महीना होने पर भी जब मोहन किराया नहीं देता, तब सुधाकर मोहन के पास जाता है और कहता है, अरे मोहन के बच्चे, एक महीना हो गया और तूने मेरा किराया अभी तक नहीं दिया। मेरे पैसे खाने का इरादा है क्या तेरा? अरे काहे के पैसे सुधाकर जी, जितने भी पैसे कमाए थे वो सब तो कार रिपेयर करने में चले गए। मेरे पास एक भी पैसा नहीं है आपको देने के लिए। चाहिए तो अपनी कार लेकर जाइए। वाह रे मोहन, तू तो मुझे ही सिखा रहा है। वो मैं कुछ नहीं जानता, मुझे बस मेरे पैसे चाहिए। जब तक तू मुझे मेरे पैसे नहीं देगा तब तक तुम्हारे दोनों बैल मेरे पास रहेंगे, और अगर पैसे नहीं दे सका तो मैं बैल बेचकर अपने पैसे निकाल लूंगा। लेकिन सुधाकर जी, ये तो जुल्म है, मेरे खेतों के काम रुक जाएंगे। इस तरह मोहन सुधाकर के सामने हाथ जोड़कर विनती करता है, पर सुधाकर उसकी बात ना सुनकर उसके दोनों बैल और कार को भी लेकर चला जाता है। इसी तरह से सुधाकर ने काफी पैसे इकट्ठा कर लिए। उसे दूसरों की कोई चिंता नहीं रहती थी, वो बस खुद के फायदे की ही सोचता था। सुधाकर बैल लेकर घर जाता है। उधर मोहन की बीवी कहती है,
आप कुछ भी कीजिए पर हमारे बैल सुधाकर जी से लेकर आइए।
मोहन सुधाकर के पीछे उसके घर जाता है। तब सुधाकर अपनी बीवी से कहता है, देखा भाग्यवान, मेरा तो डबल फायदा हो गया। मैंने जानबूझकर मोहन की कार खराब कर दी थी। एक तरफ मेरी कार भी रिपेयर हो गई और अब ये बैल बेचकर किराए के पैसे भी मिल जाएंगे।
अजी ऐसे मासूम लोगों को मत फंसाया करो, देखना एक दिन तुम्हें भी फंसाने वाला कोई मिल जाएगा।
ये सारी बातें मोहन सुन लेता है। मोहन वहां से घर वापस जाते रहता है और मन ही मन सुधाकर को सबक सिखाने का प्लान बनाने लगता है। मोहन को उसके दोस्त किशोर की याद आती है। किशोर नाटकों में काम करने वाला एक एक्टर रहता है। मोहन किशोर को गांव में बुला लेता है। उसे सुधाकर के धोखेबाजी की सारी हकीकत बताता है। तब किशोर कहता है, अरे अब तुम देखते ही जाओ मेरी एक्टिंग का कमाल। उसे रास्ते पर लाकर ना रखा तो मेरा नाम भी किशोर नहीं। वो सब तो ठीक है, पर तुम मेकअप और बाकी का सारा सामान साथ में लेकर तो आया ना। उस सुधाकर को जरा सा भी शक नहीं होना चाहिए। दोनों ने मिलकर सुधाकर को रास्ते पर लाने का प्लान बनाया था। उस प्लान के हिसाब से दूसरे दिन किशोर एक बड़ा धनवान आदमी बनकर एक पुरानी कार में सुधाकर के घर जाता है। तब सुधाकर किशोर के पास आता है और कहता है, जी आप तो हमारे गांव के नहीं लगते और ना ही मैं आपको जानता हूँ, फिर आपके यहाँ आने का क्या कारण है? जी मैं आपसे ही मिलने आया हूँ। मैं इस कार को बेचना चाहता हूँ। मोहन ने मुझे बताया था कि इस गांव में तुम अकेले ही धनवान हो जो मेरी कार की मुंह मांगी कीमत दे सकते हो।
ये सुनकर सुधाकर जोर जोर से हंसने लगता है। सुधाकर उसका और उसकी कार का मजाक उड़ाता है। तब किशोर गुस्से से कहता है, अरे हंसी है मत, ये कोई मामूली कार नहीं है। ये कार मुझे एक तपस्वी ने दी थी। ये एक जादुई डायमंड कार है। मुझे कल ही परदेश जाना है, इसलिए मैं इसे बेचना चाहता हूँ। अगर यकीन नहीं आता तो देखो अपनी आंखों से। तब किशोर मन ही मन एक मंत्र कहता है, आबरा का डाबरा गिली गिलिया। मंत्र बोलकर किशोर कार को पैरों से मारता है। तब कार से डायमंड निकलने लगते हैं, जो कि किशोर ने पहले से ही कार में रखे हुए थे। वो डायमंड नकली डायमंड थे। कार को मारने की वजह से वो डायमंड बाहर गिरने लगते हैं। उन नकली डायमंड को देखकर सुधाकर लालच में आता है और वो कार खरीदने के लिए तैयार हो जाता है। सुधाकर अपनी सारी जायदाद बेचकर उस पुरानी जादुई डायमंड कार को खरीद लेता है। उधर किशोर और मोहन बहुत ही खुश हो जाते हैं। तब किशोर कहता है, देखो मोहन, मैंने अपना काम तो कर दिया, वो सुधाकर रास्ते पर आ गया है, अब हमें यहाँ से नौ दो ग्यारह होना पड़ेगा। तब वो दोनों सारे पैसों को आपस में बांट लेते हैं और गांव छोड़कर रफूचक्कर हो जाते हैं। उधर सुधाकर अब एक झोपड़ी में रहने लगता है। सुधाकर कार के सामने आकर मंत्र कहता है, आबरा का डाबरा गिली गिलिया। मंत्र बोलकर वो कार को पैरों से मारने लगता है, पर कार से कोई डायमंड नहीं निकलते। वो बार बार कोशिश करता है पर उसे कुछ नहीं मिलता। तब उसकी बीवी कहती है,
देखा, आखिर तुम्हें भी मिल गया ना कोई फंसाने वाला। आपके साथ तो यही होना चाहिए था।
सुधाकर को समझने में देर नहीं लगती कि वो तो लुट चुका है। सुधाकर को बहुत बड़ा सदमा लगता है, जिस वजह से उसे अस्पताल में भर्ती किया जाता है। मैजिकल डायमंड वाटरमेलन जेसीबी। शंकर एक बहुत ही लालची और खुदगर्ज आदमी था। वो बिना मतलब के किसी की भी मदद नहीं करता था। पूरे गांव में सिर्फ और सिर्फ उसी के पास जेसीबी थी, इसलिए उसके पास जो भी ग्राहक आता वो उसे अपना मनचाहा दाम बताता। बेचारे ग्राहक भी करे तो क्या करे, जो दाम शंकर बताता उसे वो दे देते थे। यूं शंकर कम समय में बहुत ज्यादा पैसे कमाने लगा, पर फिर भी शंकर की पैसों की लालच थी कि कम ही नहीं हो रही थी। धीरे धीरे वो रात के वक्त चोरियां भी करने लगा। चोरियां करने का उसे कोई अनुभव नहीं था। वो भेस बदल कर जाता और पकड़ा जाता। इस तरह लोग उसकी जमकर पिटाई करते थे। भेस बदलने की वजह से उसे कोई पहचान नहीं पाता था, लेकिन जैसे तैसे उनसे भागकर वो बच जाता था। एक दिन वो चोरी करने एक घर में जाता है। उसके सारे चेहरे पर काला रंग लगा हुआ था। घर के सारे लोग सोए हुए थे। यह देख शंकर अपने मन में सोचता है, अरे ये सब तो घोड़े बेचकर सो रहे हैं, अब मैं आराम से चोरी कर सकता हूँ। यूं सोचते हुए वो आगे बढ़ता है कि वो अपने आप को एक आईने में देखता है और डर के मारे जोर से चिल्लाता है। उसकी चीख से घर के सारे लोग नींद से जाग जाते हैं और चिल्लाने लगते हैं, अरे चोर चोर, अरे पकड़ो पकड़ो। शंकर डर के मारे वहां से भागने लगता है कि उसका पैर गोबर पर पड़ता है और वो धड़ाम से उस गोबर में गिर जाता है। छी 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 छी, कितनी बदबू है, लगता है गाय का पेट खराब है।
ऐसा कहकर वो वहां से भाग जाता है। अगले दिन विनोद नाम का एक आदमी जो उसी गांव में रहता था, वो शंकर से मिलने आता है। पिछली रात हुई घटना से शंकर के हाथ और पैर में मोच आई हुई थी। वो ये बात विनोद से छुपाते हुए कहता है, अरे कहो विनोद, कहो कैसे आना हुआ? शंकर भाई, मेरे खेत में एक बड़ा सा पत्थर फंसा हुआ है, क्या तुम उसे हटा दोगे? अरे विनोद, मैं हटा देता, पर मुझे बहुत तेज बुखार है, अभी मैं दो तीन दिन तक कुछ नहीं कर सकता। अरे ऐसे ना कहो, बारिश होने वाली है, अगर सही वक्त पर खेत की खुदाई नहीं हुई तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। लेकिन शंकर विनोद की कोई मदद नहीं करता। विनोद उदास होकर वहां से निकलता है। वो जैसे ही रास्ते से जा रहा था कि रास्ते में एक बूढ़ी औरत सड़क पर गिरी हुई नजर आती है। विनोद उसके पास जाता है, उसे पानी देता है और उससे पूछता है, माँ कौन हो तुम, यहाँ क्यों पड़ी हुई हो?
बेटा, मैंने पिछले दो दिनों से कुछ नहीं खाया है। भूख के मारे मुझे चक्कर आ गए और मैं गिर गई। मुझे बहुत भूख लग रही है, क्या तुम मुझे कुछ खाने के लिए दोगे?
विनोद तुरंत अपने थैली में से तरबूज निकालकर बूढ़ी औरत को देता है। जैसे ही बूढ़ी औरत वो तरबूज खाती है, वो एक सुंदर परी में बदल जाती है। यह देख विनोद चौंक जाता है। तब परी कहती है,
मैं एक श्राप में बंधी हुई थी, आज तुम्हारी मदद से मैं श्राप से मुक्त हो गई। तुम बताओ, तुम क्यों परेशान हो?
विनोद अपनी सारी परेशानी उस परी को बताता है। ये सुनकर परी अपनी जादुई छड़ी से मैजिकल वाटरमेलन जेसीबी को प्रकट करती है, जिसे देख विनोद खुशी से झूम उठता है। तब परी फिर से कहती है,
देखो विनोद, आज से तुम्हारे सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। जाओ, जाकर इस वाटरमेलन जेसीबी से अपने खेत में फंसे पत्थर को हटा दो।
ऐसा कहकर परी गायब हो जाती है। विनोद परी का धन्यवाद करता है और वाटरमेलन जेसीबी को लेकर खेत में जाता है। जैसे ही वो खेत में उस मैजिकल वाटरमेलन जेसीबी को चलाता है, जमीन में फंसा हुआ पत्थर एक बड़े से विशाल हीरे में बदल जाता है। यह देख विनोद की आंखें खुली की खुली रह जाती है। जैसे जैसे वो जेसीबी चलाता गया, वैसे वैसे विशाल हीरे जमीन में से निकलते गए। ये बात गांव में आग की तरह फैल गई। जब ये बात शंकर को पता चली, वो अपने मन में सोचता है, अरे इस विनोद के पास ये वाटरमेलन जेसीबी कहाँ से आ गया? यहाँ तक सुना है कि उसके खेत में बड़े बड़े हीरे भी निकल रहे हैं। मैं आज रात ही जाकर उस वाटरमेलन जेसीबी और खेत में छुपे हुए हीरो को चुरा लूंगा। ये सोचकर शंकर उस रात चुपके से विनोद के खेत में जाता है। खेत में मैजिकल वाटरमेलन जेसीबी थी।
वहां की जमीन चांदी जैसे चमक रही थी। ये देख शंकर खुशी के मारे झूम उठता है और जैसे ही वहां जाकर जेसीबी को वो हाथ लगाता है, वो जेसीबी शंकर को अपने बकेट में डाल देता है। और जैसे ही जेसीबी का बकेट जमीन को लगता है, जमीन में से बड़े बड़े सांप, बिच्छू और छिपकली उस बकेट में आ जाते हैं। ये देख शंकर डर के मारे जोर जोर से रोने लगता है और मदद के लिए चिल्लाता है, अरे अरे कोई है, प्लीज मेरी मदद करो। हे भगवान, लगता है भरी जवानी में ही मेरा राम नाम सत्य हो जाएगा। अरे कोई है, मेरी मदद करो। शंकर की आवाज सुनकर गांव वाले और विनोद वहां आ जाते हैं। शंकर जेसीबी बकेट से छलांग मारकर बिना पीछे मुड़े वो गांव छोड़कर भाग जाता है। उस दिन से विनोद अपने मैजिकल डायमंड वाटरमेलन जेसीबी से गांव वालों की मदद करते हुए खुशी खुशी अपना जीवन गुजारता है।